Hello friends, welcome back to another video. इस वीडियो में हम जानेंगे thumbnail इजी ईजीएस्ट वे में कैसे बनाया जाता है। जैसे कि thumbnail के लिए मैं पिछले वीडियो में एक बार बताया था कि photoshop मैं यूज़ करता हूँ और मोबाइल के अंदर पिक्सल लैब यूज़ करते हैं। तो उससे भी आसान तरीका जो नए नए होते हैं photoshop क्रिएट करना, जो thumbnail क्रिएट करना नहीं आता photoshop के अंदर, वो photoshop के अंदर मिनिमम बेसिक नॉलेज तो होना चाहिए अपने को। photoshop के अंदर अगर फाइल क्रिएट कर रहे हैं तो जो हमारा thumbnail का जो रेशियो होता है वो एग्जैक्टली सेट करना रहता है, वरना आपका thumbnail उधर इधर गड़बड़ हो जाएगा, सेट नहीं होगा सही से। तो उसके लिए जो मैं अभी बताने वाला हूँ तरीका, उसके अंदर ऑटोमेटिकली सब कुछ देता है, टेम्पलेट दे देता है आपको जो YouTube thumbnail का, उसके अंदर अपने हिसाब से मैटर भी लिख सकते हैं और अच्छे अच्छे टेक्स्ट के जो स्टाइल, फॉन्ट के स्टाइल रहते हैं वो भी चेंज कर सकते हैं। साथ ही साथ कलर भी अपने को समझ में नहीं आ रहा तो उसके अंदर ऑटोमेटिक कलर भी हम सेलेक्ट कर सकते हैं अच्छे से अच्छा और अट्रैक्टिव हमारा thumbnail बना सकते हैं। साथ ही साथ जो तरीका मैं बताने वाला हूँ वो लैपटॉप के साथ साथ मोबाइल में भी सेम है, तो आपको आखिरी तक देखना। आखिरी में अब मोबाइल लैपटॉप के बाद मोबाइल का जो मोबाइल में कैसे बनाते हैं वो भी तरीका बताने वाला हूँ। तो चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले हमेशा की तरह एक छोटी सी गुजारिश करना चाहता हूँ, चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक एंड शेयर कर देना। और कुछ डाउट होगा अभी जो मैं वीडियो बताने वाला हूँ उसके अंदर कुछ भी डाउट हो तो कमेंट में पूछ लेना, उसके अंदर एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स हम बेसिकली photoshop या पिक्सल लैब या कुछ हमारे जो सॉफ्टवेयर होते हैं उसको यूज़ करते हैं। तो उसको यूज़ करने के लिए हमको इंटरनेट की ज़रूरत नहीं पड़ती है, लेकिन उसके अंदर ज़्यादा नॉलेज नहीं होता है हमें। तो उसके अंदर पर्टिकुलर पहले उसके जो सॉफ्टवेयर हम यूज़ कर रहे हैं, जैसे photoshop हो गया या पिक्सल लैब हो गया जैसे फो, फ़ोन के अंदर, तो उसके बारे में हम थोड़ा बहुत तो हमारे को जानकारी रहना रहना ज़रूरी हो जाती है। जो अभी हम तरीका देखने वाले हैं फोटो thumbnail क्रिएशन का, उसके अंदर ज़्यादा नॉलेज नहीं रहेगा तो छोटा मोटा जो ब्राउज़र ओपन और क्लोज और कॉपी पेस्ट का जो भी ऑप्शन आपको मालूम होगा उससे भी काम चला सकते हैं। तो चलिए चलिए हमारे लैपटॉप के तरफ और देखते हैं कैसे बनाते हैं। तो यहाँ पे मैं गूगल क्रोम ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पे कैनवा डॉट कॉम एंटर कर लेते हैं। और यहाँ पे ये जो सॉफ्टवेयर, ये सॉफ्टवेयर नहीं है, ऑनलाइन पे काम होता है। इसके लिए इंटरनेट की कनेक्टिविटी जो होना ज़रूरी है। इसके अंदर जो लेटेस्ट और टेम्पलेट होते हैं वो भी अवेलेबल हो जाते हैं, तो हमें यहाँ से भी सेलेक्ट कर ले सकते हैं। यहाँ पे टेम्पलेट के अंदर जाएंगे, होम के बाजू में टेम्पलेट के अंदर जाएंगे, यहाँ पे सोशल मीडिया का जो भी ऑप्शन आ जाएगा। और साथ ही साथ यहाँ पे भी देगा रिकमेंडेशन, जो पहले ही बना चुके हैं उसके हिसाब से हमें रिकमेंड भी करता है। और यहाँ पे यहाँ पे रेज्यूम भी बना सकते हैं, लोगो भी बना सकते हैं, और साथ ही साथ यहाँ पे प्लेयर्स भी बना सकते हैं, इंस्टाग्राम पोस्ट और ब्राउचर और ए फोर डॉक्यूमेंट भी बना सकते हैं हम। बहुत सारे जो भी हम फोटो के रिलेटेड जितने भी एडिटिंग करना चाहते हैं तो इसके अंदर कैनवा डॉट कॉम में अवेलेबल होता है। तो इसके अंदर क्या करना है, हमें सोशल मीडिया पे जाना है। सोशल मीडिया के अंदर हमें क्या होना है, अभी अभी हम thumbnail बनाने कैसे बनाते हैं उसके बारे में देख लेते हैं। तो यहाँ पे यहाँ पे सब कुछ आ चुका है। देखो इंस्टाग्राम का पोस्ट भी आ चुका है, इंस्टाग्राम के स्टोरी भी हम यहाँ से कर सकते हैं, और जो भी जितने भी फोटो के क्रिएशन होते हैं यहाँ से कर सकते हैं। जो फेसबुक का कवर होता है, अगर फेसबुक पेज आप मेंटेनेंस कर रहे हैं, क्रिएट कर रहे हैं, कर चुके हैं, तो यहाँ पे उसका भी रिलेटेड हम इमेजेस बना सकते हैं। और साथ ही साथ ही हमें चलते हैं ब्लॉग भी, अगर ब्लॉग लिख रहे हैं तो ब्लॉग का भी ग्राफिक्स यहाँ से मिल जाता है आपको, यहाँ से बनाने का मिल जाता है। तो हम यहाँ पे यूट्यूब का जो thumbnail है उसके बारे में जान लेते हैं। और साइड में ही होगा यूट्यूब का चैनल आर्ट। यूट्यूब का चैनल आर्ट जो होता है, जो अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल ओपन कर चुके हैं तो आपका आइकॉन अपलोड करने के लिए मांगता है। आइकॉन के पीछे जो बैकग्राउंड दिखता है वो यहाँ से बना सकते हैं। उसका जो साइज एग्जैक्टली हमें सेट नहीं होता है, कहा कि वो टीवी में एक जैसा दिखता है, एंड्रॉयड टीवी में एक जैसा दिखता है, लैपटॉप के अंदर एक जैसा एक जैसा दिखता है और मोबाइल में एक जैसा दिखता है। तो उसके अंदर बनाने के लिए बहुत क्रिटिकल हो जाता है, हमें साइज़ का रेशियो एग्जैक्टली लेना पता नहीं चलता है। मैं पहले भी बता चुका हूँ कि मैं photoshop यूज़ करता हूँ, लेकिन उसके अंदर भी एग्जैक्टली सेट नहीं हुआ था मेरे को जो यूट्यूब का बैकग्राउंड। तो मैं बाद में एक कैनवा डॉट कॉम से बना के सेट कर रहा हूँ। तो यहाँ पे क्या होता है कि आपको एग्जैक्टली साइज़ देता है, कौन से साइज़ में फिट होता है आपका टाइटल या आपका जो भी मैटर लिखना चाहते हैं वो कहाँ पे सेट होता है, यहाँ पे क्लियरली पता चलता है। तो मैं ये चैनल का आर्ट जो हो रहने देते हैं, उसके बाद में उसके लिए हम सेपरेटली वीडियो वीडियो बनाएंगे, जैसे कि चैनल का आइकॉन और चैनल का आर्ट और कुछ भी सेटिंग्स होंगे तो उसको सब मिला के एक वीडियो बनाएंगे। अब फिलहाल के लिए हम यूट्यूब का thumbnail बना रहे हैं, तो यहाँ पे यूट्यूब का जो thumbnail है उसको सेलेक्ट कर लेते हैं हम। जो तरीका बता रहा हूँ ये भी मोबाइल के अंदर सेम टू सेम रहेगा, क्योंकि मोबाइल के अंदर भी कैनवा डॉट कॉम डाउनलोड करेंगे हम और उसे ऐप के अंदर कैसे जाना है वो मैं मोबाइल के अंदर वीडियो को आखिर में बताने वाला हूँ। तो सेटिंग्स तो सेम रहेगा, लेकिन जो छोटा मोटा जो तरीका होता है वो चेंज होते हैं, उसको देख लेते हैं बाद में। फिलहाल के हमें यहाँ से thumbnail सेलेक्ट करना होता है। हमें ये टेम्पलेट्स जो ऑटोमेटिकली देता है, जो उसके तरफ जो कैनवा डॉट कॉम की तरफ से मिल जाते हैं हमें। तो यहाँ से हमें जो भी thumbnail सेलेक्ट करना चाहते हैं यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं हम। तो ये मेरे हिसाब से इसके अंदर ये चूज़ कर लेता हूँ मैं। यहाँ पे हम thumbnail का जो पहले हमारे वीडियो का होता है एक स्क्रीनशॉट मार के रखा हूँ वो यहाँ पे डाल दूंगा और यहाँ पे मेरी फ़ोटो लगाऊंगा और यहाँ पे मैटर लिखूंगा। ये आइडिया है मेरा। और एक इसके अंदर ख़ास बात यह है कि इसके अंदर फ्री में भी मिलते हैं और अमाउंट जो फ्री भी वाले भी मिलते हैं और टेम्पलेट्स और जो पेमेंट करना रहता है, अमाउंट रहता है, उसके लिए पर्टिकुलर अमाउंट रहता है वो भी बता देता है। लेकिन यूज़ करने क्रिएट करने के वक्त आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। जैसे कि यहाँ पे बता रहा है, ये हमारा हम लोग ये हम चूज़ कर चुके हैं, तो यहाँ पे बता रहा है रिमूव वाटर मार्क। तो इसको क्लिक करने पर क्या बताता है, जो अमाउंट होता है ये परचेज करना पड़ता है हमें। तो इसके लिए पर्टिकुलर जितना अमाउंट चाहिए उतना वन डॉलर है, ये वन डॉलर पे करने पर हम लोग को ये यहाँ से कैनवा का जो वाटर मार्क है वो चला जाता है। तो हम क्या करेंगे, इसको रहने देते हैं, इसको जो हटा के दूसरा इमेज लगाते हैं, लेकिन हमें मॉडल तो यही लगाना है। तो इसके अंदर ये वाला मॉडल हमें यूज़ कर लेते हैं, थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं। यहाँ पे टेक्स्ट यहाँ से निकाल लेते हैं हम, यहाँ से यहाँ से यहाँ पे ग्रुप बनाने का भी ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पे अनग्रुप करना है और यहाँ से हम सेलेक्ट कर लेना है इमेजेस या टेक्सटिंग को, इसको हटा के साइड में रखना है, यहाँ पे रख देना है हमें साइड में। तो हम साइड से इसको एडिट कर लेते हैं बाद में। लेकिन यहाँ पे ये बैकग्राउंड का इमेज है, इसको हम चेंज करना है। तो यहाँ पे इमेजेस जो ऑप्शन मिल जाता है हमें, यहाँ से इमेजेस सेलेक्ट करना ना चाहते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं, वरना यहाँ पे बैकग्राउंड भी मिल जाते हैं, यहाँ पे बैकग्राउंड के अंदर भी हम बैकग्राउंड सेलेक्ट कर सकते हैं। तो इसके अंदर से मैं ब्लैक बैकग्राउंड चेक करता हूँ कैसे दिखता है। ये ऐसा दिख रहा है, अच्छा ही दिख रहा है इसके अंदर मुझे। तो यहाँ पे टेक्स्ट भी अच्छा सा दिखेगा। तो इसके अंदर मैं टेक्स्ट को पहले एडिट कर लेता हूँ। पहले टेक्स्ट का जो स्टाइल है वो भी चेंज कर सकते हैं यहाँ से। जो टेक्स्ट का जो अलाइनमेंट होता है यहाँ से चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे जैसे ऐसा चाहे हमारे मर्जी से सेलेक्ट कर सकते हैं। जो हमारे हिसाब से टेक्स्ट एडिट करेंगे तब हमको सेटिंग करने कर लेंगे इसको इसको रहने देते हैं। यहाँ पे इमेज डालना है। इमेज के लिए हमारा जो इमेज, हमारा खुद का जो इमेज सेलेक्ट करना होता है तो यहाँ पे अपलोड में जाना है, हम अपलोड में ओके कर लेना है। ओके करने के बाद यहाँ से हमें जो, जो भी इमेज चाहिए तो यहाँ से अपलोड करना होता है। यहाँ पे ओके कर लेना है, यहाँ से डिवाइस सेलेक्ट कर लेना है। और साथ ही साथ यहाँ पे मैं एक स्क्रीनशॉट लेके रखा हूँ, ये वाला स्क्रीनशॉट लेके रखा हूँ, यहाँ से ओके कर लेना है। हमें अपलोड हो जाएगा, यहाँ पे यहाँ पे अपलोड हो चुका है। तो इसे क्या करना है, हमें अपने हिसाब से यहाँ पे फिटिंग कर देना है। ड्रैग एंड ड्रॉप करने पर ये जैसे बॉक्स में होता है वैसे फिट हो जाता है, लेकिन हमारे हिसाब से भी हम फिट कर ले सकते हैं इसको। तो अपलोड हो चुका है और यहाँ पे हमारे हिसाब से भी हम कर सकते हैं। तो ये हमारा हिसाब से थोड़ा पूरा रहना चाहिए ऐसा, तो इसको रहने देते हैं ऐसे। और पीछे भी ये लाल वाला भी जो बैकग्राउंड होता है इसको भी रहने देते हैं, अच्छा दिख रहा है, सही है, इसको रहने देते हैं यहाँ पे। और टेक्स्ट को इसको नीचे और यहाँ पे ऊपर डाल देते हैं। यहाँ पे हमारा इमेज जो thumbnail के लिए जो एक इमेज सेलेक्ट कैप्चर करना होता है उसी में इमेज यहाँ पे डाल दूंगा मैं। तो यहाँ पे फिलहाल के लिए हम टेक्स्ट लिखेंगे, यहाँ पे टेक्स्ट लिखेंगे, ये ऑल सेलेक्ट कर लेंगे, यहाँ पे पेस्ट कर लेंगे, मैं जो पहले से ही लिख के रखा था। तो ये हो गया हमारा टेक्स्ट। तो ये टेक्स्ट को हमारे स्टाइल यहाँ से चेंज कर सकते हैं, जो मर्जी में अपने हिसाब से यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन यही रहने देते हैं हम। और थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं टेक्स्ट को, यहाँ पे एकदम छोटा कर देते हैं एक लाइन में के लिए। और यहाँ से इफेक्ट्स भी है, यहाँ पे इफेक्ट्स भी अगर बैकग्राउंड में हम इसको शैडो देना चाहते हैं या स्ट्रोक या ग्लिच देना चाहते हैं तो भी यहाँ पे अवेलेबल हो जाते हैं। मैक्सिमम बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं इसके अंदर, आपके अपने हिसाब से जैसे भी हम इमेजिनेशन कर रहे हैं उसी हिसाब से हम हमारा जो thumbnail बना सकते हैं। या आप इमेज बनाना चाहते हैं तो thumbnail के बगैर भी हम इमेज बनाना चाहते हैं तो इमेज भी बना सकते हैं। हम कलर भी, टेक्स्ट का जो कलर होता है वो भी चेंज कर सकते हैं।
तो हम क्या करेंगे, ये दोनों को थोड़ा सा नीचे ले लेंगे, टेक्स्ट ऊपर आए, यहाँ पे टेक्स्ट यहाँ पे डाल देंगे और इसको सेंटर पर कर देंगे, सेट कर देंगे। यस, यहाँ पे एकदम सेट हो गया। और इसको क्या करें, हम कलर यहाँ से चेंज कर सकते हैं, जो अपने हिसाब से लगाना चाहते हैं वो लगा सकते हैं। यहाँ पे रेड है, वाइट सही है, लेकिन इसको क्या करता हूँ मैं, एफेक्ट्स और शाडो देता हूँ, शाडो देता हूँ। यस, यहाँ पे ट्रांसपेरेंसी भी ज़्यादा कर देते हैं। इसको भी हम यहाँ पे फ़िल्टर कर सकते हैं, जो अपने मर्ज़ी से यहाँ पे एफेक्ट्स लगा सकते हैं हमारे इमेजेस को, और साथ ही साथ यहाँ पे पोजीशन भी कर सकते हैं और यहाँ पे लॉक कर सकते हैं। यानी यहाँ पे पीछे वाला जो बैकग्राउंड सेलेक्ट करना होता है सेम इमेज पे, यहाँ पे लॉक करने पर हमारा ये इमेज सेलेक्ट नहीं होता है, ये पीछे वाला इमेज सेलेक्ट होता है। इसके अंदर ईजी है वे। अगर पर्टिकुलरली पूरा वीडियो चाहते हैं इसके ऊपर हर एक ऑप्शन के बारे में तो आप कमेंट कर दीजिए, मैं कोशिश करूंगा कि पूरा जो भी सेटिंग्स है कैसे कैसे करते हैं सब कुछ बता देता हूं। अब जो बेसिक होते हैं उन्हीं के लिए बनाने के लिए कोशिश कर रहा हूं। ईजीएस्ट कम से कम समय में कम से कम नॉलेज से हम ये इमेज बना सकते हैं। तो यहाँ से ऐसे क्लिक कर लेते हैं, यहाँ पर हमारा इमेज डाल देते हैं। जैसे फ़ोटो क्लिक करे होंगे तो ये देखो, यहाँ पर मैं जो पहले जो पहले जो फोटोज़ बना चुका हूँ, जो thumbnail बना चुका हूँ, यहाँ पर ये ऐसे फ़ोटो क्लिक करने पर ऐसे यहाँ पे इमेज डाल देते हैं हम यहाँ से, और ये ड्रैग एंड ड्रॉप कर देते हैं। ऐसे डालने पर हमारा इमेज बन जाता है, हमारा thumbnail बन जाता है। तो friends ये हमारा thumbnail हो चुका है, हमें यहाँ से डाउनलोड करना है यहाँ से, और ये जो पीएनजी सेलेक्टेड हो जाता है सजेस्टेड, ये फ्री हो जाता है हमें, और हाई क्वालिटी का पीएनजी हमें मिलता है। और साथ ही साथ यहाँ पे जेपैक भी मिल जाता है, यहाँ पीडीएफ भी मिल जाता है और पीडीएफ प्रिंट मिल जाता है, और वीडियो क्रिएट कर चुके हैं तो यहाँ पे वीडियो मिल जाता है, जेआईएफ जो फाइल होता है वो भी यहाँ से मिल जाता है। और हमें इमेज है तो पीएनजी रहने देते हैं, यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे डाउनलोड हो रहा है और ये ऑप्शन मांग रहा है, ये अगर ये सेव कर लेना है हमें, ये सेव कर हो गया। और try it free for thirty days, अगर आप खरीदना चाहते हैं तो खरीदने से भी क्या क्या फ़ायदा होता है इसके अंदर बता देता है सब कुछ। और यहाँ पे ट्राई करना चाहते हैं तो एक महीने का फ्री ट्रायल देता है, वैसे भी हमें फ्री मिल रहा है ये। और कंटिन्यू एडिटिंग, और यहाँ पे कंटिन्यू कर सकते हैं। और काफ़ी जगह ये बताना भूल गया मैं, काफ़ी जो टेम्पलेट्स होते हैं यहाँ पे ये प्रीमियम भी होते हैं, प्रीमियम के भी टेम्पलेट्स होते हैं। अगर प्रीमियम जो टेम्पलेट्स आपको खरीदना चाहते हैं तो यहाँ पे एक डॉलर या दो डॉलर या जितना भी अमाउंट रखा हुआ है वो उससे वहां से खरीद सकते हैं हम। वैसे ही ये प्रीमियम के सिवा आप किसी भी कितने भी इमेज एडिट कर सकते हैं और डाउनलोड भी कर सकते हैं, उसमें कुछ फ़र्क पड़ने वाला नहीं है। अगर काफ़ी अट्रैक्टिव और अट्रैक्टिव दिखना चाहते हैं तो आप यहाँ से प्रीमियम का जो मेंबरशिप होता है वो भी ले सकते हैं और ख़रीद के हमारा जो फोटो होता है वो अट्रैक्टिव बना सकते
तो ये भी एक तरीका था। ये तो हो गया pc के अंदर। और हम चलते हैं मोबाइल के अंदर। मोबाइल के अंदर भी यही कैनवा का जो एप्लीकेशन मिलता है वो इंस्टॉल करके रखना चाहिए हमें, और वहाँ से भी सेम ऑप्शन होते हैं, लेकिन थोड़े बहुत ऑप्शन चेंज करके बताता हूँ क्या मोबाइल में भी कर सकते हैं। काफ़ी सारे लोग मोबाइल में भी हमारा अपना अपना स्टूडियो चलाते हैं, जैसे वीडियो अपलोड करते हैं। तो मैं पिछले भी वीडियो में मैं पांच ऐसे एप्लीकेशन बना, पिछले वीडियो में मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ हर एक यूट्यूबर को मैंडेटरी पांच जो एप्लीकेशन ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूरत होती है वो वीडियो आप देख लीजिए। अगर नहीं देखे होंगे तो यहाँ आई बटन दूंगा, वहाँ पे जाके देखिए। अभी नहीं जाना, वीडियो ये वाला ख़त्म होने के बाद जाके आप देख लेना। तो चलते हैं मोबाइल की तरफ, मोबाइल स्क्रीन की तरफ, और वहाँ से देखते हैं उसके अंदर क्या सेटिंग्स है। तो ये रहा मेरा मोबाइल। तो ये मेरा मोबाइल है, इसके अंदर यहाँ पे कैनवा ऑलरेडी मैं इंस्टॉल करके रख चुका हूँ। तो यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ मैं कैनवा। और ये इमेज तो अभी thumbnail हमारे जो इस वीडियो को जो बन रही है उस वीडियो का thumbnail है, तो यहाँ पे नहीं बना सकता, ऑलरेडी बना के बना के रख चुका हूँ जो उसके अंदर। तो यहाँ कुछ भी टेम्पररी, लेकिन यहाँ पे तरीका जो होता है बनाने का, जो टेम्पलेट सेलेक्ट करने का वो बता देता हूँ, वहाँ से सेलेक्ट कर लेना। आपको यहाँ पे इंस्टाग्राम जो जैसे ही इंटरफेस आएगा हमारा होम का, जो इंस्टाग्राम पोस्ट और पोस्टर, इंस्टाग्राम स्टोरी, तो यहाँ पे हमारा जो यूट्यूब का जो thumbnail होता है वो यहाँ पे सर्च कर लेना है हमें। एज it is जैसे ये सिस्टम में हम बना चुके हैं वैसे ही यहाँ पे भी मिल जाएगा। जैसे यहाँ पे सर्टिफिकेट भी बना सकते हैं। यहाँ पे यूट्यूब का आइकॉन आ गया है, यहाँ पे ओपन कर लेना है youtube thumbnail, और यहाँ से हमारा जो ब्लैंक भी ब्लैंक पेपर लेके भी हम अपने हिसाब से तैयार क्रिएट कर सकते हैं। तो यहाँ पे भी जो भी दे चुका है यहाँ पे टेम्पलेट सेलेक्ट कर लेना है हमें। यहाँ पे हमारा टेम्पलेट से एज it is ही कैसे क्रिएट करना है, कैसे एडिट करना है वो तो बता, बता चुका हूँ। सेम एज it is रहेगा, यहाँ पे एडिट करना है हमें, डिलीट करने का ऑप्शन यहाँ से मिल जाता है। और पूरा जो इसे हमारे हिसाब से जो हमारा thumbnail बन जाता है यहाँ से डाउनलोड कर लेना है, प्रिपेयरिंग डिजाइनिंग्स, और इसके अंदर अलो कर लेना है जो पहली बार इंस्टॉल करें हो चुके। तो आप शेयर करना चाहते हैं तो यहाँ से शेयर कर सकते हैं, डायरेक्टली डाउनलोड हो डाउनलोड हो चुका है, जाके आप देख सकते हैं यहाँ पे क्रिएट your design, अब यहाँ पे जाके देख सकते हैं। कंटिन्यू एडिटिंग यानी दूसरा इमेज आप एडिट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये था ईजीएस्ट वे, कम, कम से कम समय में और कम से कम नॉलेज से हम यूट्यूब का जो thumbnail अट्रैक्टिव वे से बना सकें, ये इस तरीके से आसान तरीके से बता बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स कैसा लगा, I hope कि इस वीडियो में कुछ ना कुछ आपको इन्फॉर्मेशन मिला होगा। अगर आपको पसंद आया तो लाइक कर देना, अगर अगर कुछ कहना चाहते हो तो कमेंट में छोड़ देना। अगर मिलते हैं अगले वीडियो में, until then bye bye and see you soon.